नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में, एक और नए आइडिया के साथ। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं बनाऊंगा रावण, और इस वीडियो के मैं ऑलरेडी दो पार्ट अपलोड कर चुका हूं, लेकिन इस वीडियो में मैं उन दोनों पार्ट को एक साथ मिला के डाल रहा हूं, तो पूरा रावण बनाएंगे। अगर आपको स्टेप बाय स्टेप जर्नी देखनी है तो आप वे भी दो वीडियो देख सकते हैं। अब सबसे पहले मैंने ले लिया एक आइवरी पेपर, इसकी जगह पे आप चार्ट पेपर भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि मैं ये पूरा रावण पेपर से और कार्डबोर्ड जैसी चीज़ों से बनाने वाला हूँ, तो इन्हें यूज़ करेंगे। अब मुझे रावण, लकड़ी के रावण को बनाने के भी कमेंट आ रहे हैं कि भाई लकड़ी का बनाओ, तो देखते हैं यार, कोशिश करूँगा, हो सकेगा तो बना दूंगा। तो ये तो पेपर का ही बनेगा, तो पेपर से मैंने इस तरीके से मोड़ के एक रोल बना लिया है। और यार ये अच्छी तरीके से ठोस होना चाहिए, क्योंकि ये रावण की टांगें हैं हमारी, और ऐसी इसलिए दो बना लिए क्योंकि दो टांगें हैं। कोशिश करना दोनों की मोटाई लगभग सेम सी रहे। मैंने भी पूरी कोशिश करी। अब क्या करना है, एक और पेपर लेना है और उसे कुछ इस तरीके से जो उसके कपड़े हैं ना उसका शेप दे दिया है। अब यार मैं ए थ्री साइज़ के पेपर से रावण बना रहा हूँ, तो मेरा कुछ इतना बड़ा बन रहा है। और अगर आप अपने अपने हिसाब से बना सकते हो जितना बड़ा आपको बनाना है, छोटा बनाना है तो छोटा भी सेम टेक्निक यूज़ यूज़ करके बना लेना। अब उसे मैंने ऐसे मोड़ के और उसका ये जो कपड़े का डिज़ाइन होता है उसे बना लिया। और ग्लू गन मैं यूज़ कर रहा हूँ अधिकतर पेपर को चिपकाने में, फेविकोल से भी पेपर जो है चिपक जाता है यार। इस वजह से बहुत सारे वेरिएशन है, अगर आपको एक चीज़ ना मिले तो आप दूसरी चीज़ से यूज़ करके जो है ना अपना रावण बना सकते हो। लकड़ी में देखते हैं यार, लकड़ी का रावण मैंने कभी बनाया नहीं, उसमें जो भी चैलेंजेस आएंगे फेस करूँगा। वैसे मज़ा आएगा लकड़ी का रावण। गाइस इस वीडियो को सपोर्ट करो तो जल्दी लकड़ी का रावण भी बना दूंगा मैं। तो अब ये जो मैंने डिज़ाइन बनाया था कपड़े का, अब इसके नीचे जो है कार्डबोर्ड का एक टुकड़ा लगाना है, क्योंकि ताकि वो अपना शेप जो है बना बनाए रखे, और इसमें से हम अपनी टांगें भी चिपकाएंगे। और ये थोड़ा सा पेपर कम पड़ गया था तो मैंने इसमें एक और पीस लगा दिया पेपर का। तो इसलिए यार बड़ा पेपर यूज़ करोगे तो एक ही पीस में हो जाएगा पूरा डिज़ाइन अपना। और उसके बाद जितना भी एक्स्ट्रा वगैरह था वो सब मैंने काट लिया। और ज़्यादातर चीज़ें मैं फ्री हैंड ही करता हूँ, कोई मेजरमेंट नहीं, कुछ नहीं, बस जहाँ को जो कम ज़्यादा लगा बस उस हिसाब से करते चलो यार, तभी मज़ा है बनाने का मुझे मेरे हिसाब से तो। और अगर हम रावण जैसी चीज़ें बना रहे हैं तो बिल्कुल फ्री हैंड में ही मज़ा है। तो मैं तो यही सजेस्ट करूँगा कि यार फ्री हैंड बनाओ। तो मैंने ये जो नीचे कार्डबोर्ड का पीस लगाया था ना, इसे चिपका दिया। अब इसमें दो होल करेंगे और होल में कटिंग नाइफ से कर रहा हूँ और उसमें से अपनी टांगें जो है पास करनी है। कोशिश करना ये होल थोड़े से छोटे रखना अपनी टांगों से, ताकि ये शुरू में जो है ना हमारी टांग इसमें फंस के जावे। तो मैंने तो यार कर दिया था, थोड़ी सी ढिल्ला रह गया था, लेकिन चिपकानी तो है ही, तो चिपका दिया मैंने बाद में। और पूरी करना ऊपर तक पूरी भेजना, देख सकते हो ऊपर की साइड से भी, ताकि अच्छी तरीके से यार पूरा बेस हमारा मजबूत बना रावण का। मैंने दोनों साइड से एकदम अच्छे तरीके से अपनी टांगों को चिपका दिया। अब इसमें भरेंगे पटाखे, ये बहुत पूरा एरिया खाली है तो मैं पटाखे ऑलरेडी ले आया था। धीरे धीरे मैं बताता हूँ सब चीज़, मैं और वीडियो डालूँ, जो मेरी वीडियो रेगुलर देखते हैं उन्हें पता होगा। तो ये मैं कुछ पटाखे ले आया था यार, लड़ी बिजली बम की, तो इसी को एक लड़ी को मैंने जो है खोल लिया और काट के यार इसे इसके अंदर डाल दिया। तो यार ऊपर की साइड से थोड़ा ज़्यादा नेड़ा हो गया था यो, तो मैंने ज़बरदस्ती जैसे तैसे करके गाइस बहुत मुश्किल लगी मुझे, तो को तो ध्यान रखना इस चीज़ का, मेरे से तो गलती होगी। लेकिन मैंने जैसे तैसे पटाखे इसमें पूरी लड़ी फिट कर ही दी थी, थोड़ी सी बाहर रह गई थी तो उसे मैंने काट के बाद में छोटे छोटे पीस करके डाल दिया। लेकिन जगह बहुत है, और भी छोटे मोटे पटाखे और लकड़ी वगैरह डाल दो अंदर। अब लकड़ी नहीं डालनी, मैंने क्या करा, थोड़े से जो है ना कार्डबोर्ड के पीस काट के इसमें भर दिया। लेकिन भाई रावण को पूरा अच्छी तरीके से फुल करा मैंने, जो जो हो सके एकदम पटाखे मस्त करके भर दिए। मुझे मुझे नहीं पता यार मैंने इतने बड़े रावण में इससे पहले कितने पटाखे भरे थे, वरना मैं जनरली जो मैं रावण बनाऊँ था उनमें बस एक आध मुर्गा छाप की लड़ी डाल के काम चला दूँ था। अब क्योंकि ये और अच्छे तरीके से ठोस सा हो जाए, मैंने बताया ही है कार्डबोर्ड के पीस भर सकते हो या फिर लकड़ी भर सकते हो सूखी हुई, जो आपको सही लगे वो भर देना। तो अब ये नीचे वाला हिस्सा पूरा एकदम बढ़िया रेडी है। चलो अब इसके ऊपर का बनाते हैं। और ऊपर का बनाने के लिए मैंने इसके डिज़ाइन को उल्टा कर दिया, मतलब नीचे की साइड से पतला और ऊपर से चौड़ा जाता हुआ इस तरीके से देख सकते हो। बाकी यार वीडियो तो आप देख रहे हो, जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ ना उसी तरीके से करते रहना। थोड़ी मेहनत तो लगेगी यार, मैं तो बहुत दिन से कर रहा हूँ, मेरा हाथ साफ़ है, तब भी मुझे अच्छी खासी मतलब टाइम देना पड़ता। तो आप भी तो गाइस अब शुरू कर रहे हो तो फिर थोड़े से तो टाइम दे दियो ज़रूर, लेकिन बन जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है। और ये जो रावण है ना, ये हमारी सीरीज चल रही है, मैं बता दूं, क्योंकि हम एक रावण नहीं बनाने वाले, हम बहुत सारे रावण बनाने वाले। ऑलरेडी मैं एक छोटा रावण बना चुका हूँ, वो वीडियो भी देख सकते हो। और ये हमारा दूसरा रावण है, अभी हम एक और रावण बनाएंगे। तो इसलिए मैंने इस रावण को जो है ना मेघनाथ नाम दे दिया, मतलब मेघनाथ कह लो। वैसे गाइस दो रावण रह, रहते हैं अगर Dussehra में, तो उन्हें ऐसे ही कहते हैं कि तीन रावण खड़े, या फिर एक मेघनाथ एक उसके भाई, ऐसा कुछ। हाँ यार मेघनाथ नहीं यार, एक रावण रहता है, एक आई रावण रहता है। मैं आई रावण को कैसे बोल सकता हूँ यार, पाताल लोक लोक का राजा मेन रावण। गाइस पाताल लोक धरती के नीचे बसता हुआ एक और अनोखा लोक है, वहाँ का राजा था यार आई रावण। आई रावण रहता दूसरा रावण, फिर कोई तीसरा होगा वो होगा कोई। अब ये आई रावण नहीं है यार, इसे मैंने ऑलरेडी मेघनाथ नाम दे दिया, तो अब मैं मेघनाथ ही कह दूंगा, वरना मैं आई रावण कह देता इसे। सही बता रहा हूँ, मेरे ध्यान नहीं आई जब कि यो कि क्या नाम दूँ इसे मैं, बस मैंने मेघनाथ बोल दिया। चलो कोई नहीं, अब जो भी है इसकी जुत्ती बना दी मैंने। ऐसी बात तो बात तो मैं आपने देख ली होगी, तो ध्यान दे देते रहो साथ में वीडियो पे भी, मेरी आवाज़ पे तो दे ही रहे हो। अब मैंने इसका जो है ना ये ऊपर वाला हिस्सा चिपका दिया सुपर ग्लू से। अभी इसमें भी जगह बच रही थी ऊपर की साइड में पूरी खाली, तो मैंने कहा यार इसमें भी पटाखे भरेंगे, इसे क्यों खाली छोड़ें। इसमें भी मैंने लड़ी जो है ना काट के भर दी अपनी बिजली बम की। ज़्यादातर मैं बिजली बम ही भर रहा हूँ छोटे पटाखे में। अगर बाई चांस गाइस आपने घड़ा फोड़ा कोई भर दिया बड़ा पटाखा तो एक दो ही पटकेगा वो और पूरा रावण उड़ जाएगा। अब ये छोटे छोटे पटकेंगे तो फील देंगे थोड़ी, तो मैं तो बिल्कुल रिकमेंड करूँगा कि बिजली बम की लड़ी लगाओ और फुलझड़ी वगैरह लगाओ, छोटे मोटे पटाखे, सांप ऊप लगा दो यार, सांप जो निकलते हैं काले काले यहाँ वहाँ से निकलेंगे, मस्त लगेगा। अभी सांप की गोली लाने की मेरी याद नहीं रही थी, लाऊंगा। तो मैंने ऊपर की साइड में भी पटाखे भर के जो है ना पूरा पैक कर दिया इसे। अब इसमें जितनी मर्जी जो मर्जी डिटेलिंग कर सकते हैं। चलो फिर करते हैं, अब इसके हाथ लगाएंगे। हाथ के लिए भी मैंने पेपर को लेकर इस तरीके से रोल बना के हाथ बनाया। बस ध्यान रखना हाथ जो है ना वो पैर जितने मोटे नहीं होने चाहिए, थोड़े पतले होने चाहिए, क्योंकि यार हाथ हाथ और पैर में अंतर रहता है, पैर थोड़े ज़्यादा मोटे रहते हैं। थोड़ा थोड़ा रियलिस्टिक वाली कोशिश करना है कि रियल चीज़ों से इंस्पायर हूँ मैं, तो रियल फिगर से ही मैं इंस्पायर हो रहा था, जैसी ह्यूमन की रहती, तो इस वजह से मैंने इसके हाथ जो है पतले रखे थोड़े। और जैसा आपको हाथ को मोड़ना है डिज़ाइन में उस हिसाब से मोड़ सकते हो। मैं तो इसके एक हाथ में तलवार और एक में ढाल दूंगा, तो मैंने उसी हिसाब से मोड़े। ज़्यादातर रावणों के यार मैंने हाथ ऐसे ही मुड़े हुए देखे, जो भी Dussehra में देखे, तो इस वजह से मैंने ऐसे ही मोड़ दिए। और भी यार सीधे भी कर सकते हो आप, बिल्कुल बिल्कुल सीधे। और फिर गर्दन के लिए मैंने एक और जो है ऊपर होल करके एक और ट्यूब बना के चिपका दी पेपर की। अब बनाते हैं इसके कंधे। तो कंधे के लिए क्या करना है, एक पेपर काटो और उसे इस तरीके से गाइस थोड़ा सा गोल शेप लेके इस तरीके जैसे मैं चिपका रहा हूँ, देख लो, वैसे करके इसके कंधे बन जाएंगे। कंधे बनाओगे ना थोड़ा सा डिज़ाइन अच्छा लगेगा। जैसे कि मैं बता ही रहा हूँ कि रियल चीज़ों से इंस्पायर हो, तो जैसे आदमी की रियल फिगर रहती है, तो कुछ हमारा इतना डिज़ाइन बन चुका था। अभी ये खड़े होने में दिक्कत कर रहा था, तो मैंने इसकी पैर में किले लगा के और इसे सपोर्ट दे दिया थोड़ी देर। अब जब ये सूख जाएगा इसके बाद हम इसका अगला स्टेप पूरा करेंगे। तो अब ये सूख चुका है, देख सकते हो, अब अच्छी तरीके से खड़ा हो रहा है अपने पैरों पे। अपने पैरों पे ही खड़ा होना चाहिए, अलग से सपोर्ट देने को तो दे सकते हैं पीछे से, लेकिन सही नहीं लगता। कम से कम छोटा रावण है, इसे तो यार खुद ही खड़ा होना चाहिए। एक बार को बड़ा होता बहुत तो चलो मान सकते हैं कि थोड़ा बहुत सपोर्ट दे दो अलग से। तो खैर ये तो पूरा खड़ा हो रहा था। तो अब क्या करना है, अब इसके बनाते हैं आभूषण। तो मैं इसका हार बना रहा था, तो पहले तो इसकी मैंने शोल्डर की जो नाप ली सत्रह सेमी हो रही थी, पूरा जाना चाहिए वो एक हाथ से दूसरे हाथ तक जो ये हार है हमारा, ताकि गाइस ये हमारे शोल्डर को भी कवर करे रावण के, कुछ डिज़ाइन मस्त लगेगा। तो देख सकते हो मैंने बहुत ही सिंपल सा बनाया, लेकिन ये जो है ना अपने रावण को एक अलग ही लुक डिज़ाइन देगा। गाइस पिछले साल भी मैंने तीन चार रावणों का दहन करा था, जिसमें से मैंने दो बनाए थे और मेरे साल दर साल में इकट्ठे होते चले गए थे, वो सब मैंने पिछले साल उन सबका दहन कर दिया था। इस बार हम नए सिरे से अपनी सीरीज़ बना रहे हैं, लेकिन वो वीडियो भी आपको मिल जाएगी, चैनल पे जाके देख सकते हो। आई बटन में एंड स्क्रीन में कहीं ना कहीं लिंक मिल जाएगी, नहीं तो फिर चैनल पे तो है ही, चैनल पे जाके देख लेना। और अगर देखी हुई है तो दोबारा देख लो। रावण की देखी हुई है तो मैंने मास्क भी बनाए हुए हैं, मास्क भी देख सकते हो। रावण के दो मास्क मैं बना चुका हूँ, लेकिन यार इस साल का मास्क अभी रह रहा है, तो सोच रहा हूँ कि अभी मास्क की वीडियो भी डाल लूँ रावण की। लेकिन किस तरीके से बनाना है अभी वो चल रहा है, देखते हैं कब तक बन पाता है। तो अब हमारा हार का डिज़ाइन बन गया था, तो फेस बना रहा हूँ मैं अभी। पहले मैंने फेस देखा कितना बड़ा बनेगा, तो मुझे उस हिसाब से जो है ना गर्दन पतली लग रही थी, तो मैंने पहले तो गर्दन को मोटा कर दिया। और उसके बाद उसमें जो है ना जो हमारे कंधे थे रावण के, इसमें थोड़ा सा जो है गोला बना के काट के, ताकि हमारी गर्दन अच्छे से फिट हो जाए, ये देख सकते हो। अब इसे गर्दन को चिपका देंगे। उससे पहले यार मैंने जो हमारा फेस था अपने रावण का, एकदम बहुत सिंपल गोल, बस इस तरीके से ये हो गया हमारे रावण का सर। अभी इसमें डिटेलिंग करेंगे तो एकदम अच्छे तरीके से लगेगा। अभी इस, अभी इससे नीचे से सपोर्ट देना पड़ेगा, क्योंकि वहीं से सपोर्ट देख के हम उसमें होल करके अपनी गर्दन से चिपकाएंगे इसे। तो मैंने नीचे की साइड में पेपर लगा दिया। और यार कभी-कभी क्या होता है ग्लूगन से भी यार पेपर चिपक नहीं रहा था यार, पता नहीं क्यों।
तो मुझे कहीं कहीं पे फेविकोल भी यूज़ करना पड़ गया, वो मैंने दिखाया नहीं, पर देख देख लेना आपका भी नहीं चिपके तो। और मैंने इस तरीके से होल कर दिया और होल बिल्कुल बीच में नहीं करा, अगर आपने सही से देखा होगा तो बीच में करना भी नहीं है, थोड़े से आगे को जगह छोड़नी है। अब इस पर डिटेलिंग कर रहा था मैं पेंसिल से, पहले मैंने इसकी मूँछ फ्लैट रखी थी, लेकिन बाद में मैंने जैसी रावण की रहती नहीं वैसी बना दी, क्योंकि फ्लैट मूँछ का मैं इसीलिए रख रहा था, जैसे कि मैंने बता ही दिया, मैंने सोच लिया था कि वो मेघनाथ समझ के बना रहा हूँ मैं, तो इस वजह से। अब मैं बना रहा हूँ इसका मुकुट। इसका मुकुट जो है ना, मैंने पेपर को रोल कर दिया, लेकिन वो अपने जो रावण का सिर है उससे थोड़ा सा बड़ा रखना है ताकि ऊपर फिट हो जाए, और उस पर डिज़ाइन वगैरह बना के बस कटिंग करना है। जैसे मैंने बनाया है देख लो, बहुत ही सिंपल है। ऊपर की साइड में एक मैंने इसमें एक डिज़ाइन दिया है, तो ये ऐसा लग रहा था जैसे कि दीपक में जल रही हो लो या फिर मोर का पंख हो, लेकिन ये मोर का पंख नहीं है, बस ऐसे ही डिज़ाइन है। और पीछे की साइड में भी ये पता नहीं गाइस बाल हैं इसके क्या हैं, मैंने जोड़ तो ये मुकुट से दिए, लेकिन ये बाल ही समझ लो, पता नहीं, बस मुझे अच्छे लग रहे थे डिज़ाइन है। अब इसकी नाक को थोड़ा सा थ्री डी इफेक्ट देने के लिए मैंने नाक को थ्री डी बना दिया पेपर को मोड़ के, और ये मैंने मूँछ चेंज कर दी थी जैसे कि मैं बता रहा हूँ। अब मैंने मूँछ ये वाली बनाई, अब ये वाली पेपर की तो थी, लेकिन बस फिर मैंने कार्डबोर्ड की काट दी, क्योंकि पेपर की थोड़ी ज़्यादा मुझे हल्की लग रही थी। अब कार्डबोर्ड की है लेकिन फ्लैट नहीं है, थोड़ी सी तनाव वाली है यार, ऊपर को जो मुड़ी हुई रहती है राजपूत स्टाइल। अब अपनी अपनी चॉइस है, जो सी सही लगे वो बना सकते हो, इंटरनेट पे देख देख लेना, वरना तो मैंने बनाई थी, ऐसी भी बना लेना। और जो हार वगैरह है वो सब जब मुझे लगा सही है तो मैंने सब चीज़ें चिपका दी, गर्दन भी और इसका हार भी। अब बनाते हैं इसकी जो धोती है नीचे की, उसमें डिज़ाइन। अब मैं उसके लिए मैंने कार्डबोर्ड को इस तरीके से काटा, थोड़ा सा डिज़ाइन में, नीचे से चौड़ा और ऊपर से पतला, और उसे चिपका दिया। और कमर के लिए यार एक बेल्ट बना दी, जो कि गाइस पीले कलर की करेंगे हम, और उसे भी चिपका दिया। और उसके सामने की तरफ एक गोल सर्कल बना दिया, जो कि गाइस सूरज को रिप्रेजेंट कर रहा है मेरे हिसाब से, वरना तो अच्छा लग रहा था डिज़ाइन ही कह लो। और कुछ हमारा रावण का जो पूरा डिज़ाइन आया था ना, इस तरीके का बन गया था, देख सकते हो यार। छोटी छोटी डिटेल ऐड करने के बाद अलग ही चीज़ चेंज हो जा। जुत्ती रह गई थी तो जुत्ती को भी मैंने पूरा कवर कर दिया और उसे थोड़ी देर धूप में सुखाने के लिए रख दिया। सूखने के बाद अब इसमें कुछ नहीं करना, सीधा कलरिंग के लिए जा रहे हैं हम। और आपने तो आप सोच रहे होंगे तलवार और ढाल तो बनाई नहीं, तो वो मैंने ऑलरेडी बना दिया, उनकी वीडियो चैनल पे हैं तो देख सकते हो, उन्हें हम बाद में चिपका देंगे। अब करना है इस पर कलर, मैं ग्रीन कलर यूज़ कर रहा हूँ, ये पूरा ग्रीन भी नहीं है, ये पैरेट ग्रीन कह लो, मैंने इसमें पीला मिला दिया था क्योंकि गाइस थोड़ा सा अच्छा लग रहा था ये वाला। और यार अपने हिसाब से जो सा कलर करोगे ना, कोई सा भी कर सकते हो। मैंने इस तरीके का रखा है इसे कि कोई सा भी कलर करोगे ना आप इस तरीके से सब बढ़िया लगेंगे, लाल हो, नीला हो या फिर हरा हो, कोई सा भी, बस पीला मत करना क्योंकि पीला इसके आभूषण है, इसका हार हम पीला बना रहे हैं, इसका मुकुट पीला बनाऊंगा तो पीला मत करियो, और कोई सा भी कर लेना, पिंक कर सकते हो या फिर पर्पल, यार कितने कलर हैं सब कर, कोई सा का भी कॉम्बिनेशन। मैंने यहाँ पे पैरेट ग्रीन और ब्लू कलर का कॉम्बिनेशन दिया था। ब्लू कलर की जो लेस रहती है ना कपड़ों में, देखा होगा, तो वो लेस वाला इफेक्ट देने के लिए मैंने ब्लू कलर कर दिया। और यार ब्लू कलर के साथ में गाइस ग्रीन कलर का कॉम्बिनेशन एकदम ज़बरदस्त लग रहा था। और गाइस लाल और कौन सा कॉम्बिनेशन बना सकते हैं हम, लाल और डार्क लाल नहीं यार, लाल और पीला सही लगता, लेकिन कोई सा भी बना लो दो कलर का। अब मैं क्या बताऊँ, मेरा तो दिमाग ही नहीं चल रहा इस टाइम पे। और फेस पे मैंने फेस कलर कर दिया। ये फेस कलर जो है ना ऑरेंज में वाइट मिला लेना और हल्का सा ब्राउन बन जाएगा। फेस कलर ही करना अगर ये वाला रावण बना रहे हो तो, क्योंकि इस पर फेस कलर ही अच्छा लगता। लाल कलर और ये जो पैरेट ग्रीन है इसका कॉम्बिनेशन भी कर सकते हो, मतलब मेन कपड़े जो है ग्रीन रखना, वो ग्रीन कह रहा हूँ यार लाल, और लेस जो है वो ये पैरेट ग्रीन, वो सब मैंने कर दिया यार। इतनी देर से मैं कलर के बारे में बता रहा हूँ, कलर को एंजॉय करो करो जो सा अच्छा लगे वो करना, बात ख़त्म। अब इसकी जो डिटेलिंग थी आँख नाक मुँह की, वो सब मैंने ब्लैक कलर से कर दी, और जो हमारा मुकुट था उसे लगा दिया। तो देख सकते हो कुछ इस तरीके का अपना रावण बन गया था यार, कलर हो हो के। फिर मैंने इसकी तलवार और ढाल भी चिपका दी। उसके बाद अपना जो रावण है वो पूरा कंप्लीट हो गया था। फिर मैंने इसे अपने जगह पर रख दिया जहाँ पे गाइस हम अपने रावण को इकट्ठे कर रहे हैं। इस तरीके से इस वीडियो में हमने अपना रावण बनाया पूरा स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक। तो आप भी शुरू करो अपना रावण बनाना। इतने हम जल्दी मिलेंगे एक और अगली वीडियो के साथ। और ये वीडियो आपको कैसी लगी, ये रावण कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक कर देना, कुछ और आइडिया वगैरह है तो कमेंट में लिख देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, नमस्ते।